दर्शक भी नमस्कार, मैं हूं आचार्य रामकृष्ण शास्त्री और आपका प्रिय YouTube channel Astrologer Expert में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे शीघ्र आने वाला नवरात्र तिथि में क्या विधि करने से नौकरी, सरकारी नौकरी प्राप्त किया जा सकता है, उसके बारे में विधित प्रसंग लेकर उपस्थित हुआ हूं। वैसे तो सरकारी नौकरी कोरोना वायरस अथवा ये वैश्विक महामारी के कारण आर्थिक स्थिति में नुकसान उत्पन्न होने से सरकारी नौकरी में और भी बाधाएं उत्पन्न हो चुका है, परंतु कुछ सटीक विधि लेकर उपस्थित हुआ हूं जो आपको सत्रह नवंबर सत्रह अक्टूबर दो हज़ार बीस से आपको ये नौ दिन के बीच में आपको ये करना है। इसे करने से आपको कुछ समय के बाद नौकरी व्यवसाय में जो आप प्रयत्न कर रहे हैं वो प्रयत्न आपका सफल होगा। सर्वप्रथम नवरात्र के प्रथम दिन सत्रह अक्टूबर के दिन आपको घट स्थापना करना है। घर में विधित तरीके से सभी के घर में घट स्थापना होता है, उसमें आपको अलग करने की जरूरत नहीं है। घर में प्रातःकाल अपना स्नान ध्यान करने के बाद घट स्थापना करें। घट स्थापना करने के बाद आप एक लाल चौकी बनाकर वहां माँ भगवती को विद्यमान करें और माँ भगवती के सीधे हाथ में और आपके उल्टे हाथ में कलश रखें। कलश के नीचे मिट्टी अथवा रेत लेकर उसमें जौ बोएं। उसके बाद ऊपर से कलश रखें। उस कलश के अंदर लौंग इलायची, जौ तिल, दुबड़ा और हल्दी के दो गांठ और एक सुपारी, कुछ दक्षिणा रखें। उसके ऊपर आम के पत्ते रखें और उसमें कलश आप दो भी रख सकते हैं, आप एक भी रख सकते हैं। अगर आप कलश दो रख रहे हैं तो फिर आप उसके ऊपर आम के पत्ते लगा के उसके ऊपर कलश रखें। फिर जो सामान नीचे डाले थे वो सभी ऊपर वाले कलश में भी डालें और आम के पत्ते रख के नारियल को रखना है। नारियल रखते समय ध्यान रहे, जो नारियल है वो सीधी तरह के रखना, ऊपर नीचे करके नहीं रखना है आपको। इस तरह से नारियल रखें। और आप अपने पूजा के लिए विशेषकर क्या लेना है, दो हल्दी के गांठ और एक सुपारी आप एक पीले अथवा लाल कपड़े में बांधना है। इस तरह से कलश स्थापना करने के बाद दो हल्दी के गांठ और एक जो सुपारी मैंने बताया है, इसको आप लाल अथवा पीले कपड़े में बांध के माँ भगवती के चरण में रखें। ध्यान रहे, एक माँ भगवती का चरण ऊपर होता है और एक माँ भगवती का जो चरण है नीचे जमीन पर टिका होता है। तो नारियो जो सुपारी अथवा हल्दी जो मैंने बताया है, जो पोटली बनाए आपने, ये आप माँ भगवती के उन पैर के नीचे रखेंगे जो पैर नीचे जमीन पर टिका हुआ है।
इस तरह से रखने से रखें और रखने के बाद बैठकर ओम एंग हिलिंग किलिंग चामुंडाय विच्चे इस मंत्र का नित्य आपको जाप करना है। ब्रह्मचारी का पालन करना, नाखून सेविंग अथवा बाल इत्यादि नहीं बनाना, घर से बाहर जाकर नहीं खाना और जो भी चीज़ आप सेवन करें घर में सेवन करें। हो सकता है नवरात्र में माँ भगवत के नाम की उपासना करें, व्रत रखें और व्रत नहीं हो सकता तो आप जब तक पूजन न करें तब तक आप किसी भी चीज़ का सेवन नहीं करना है। अन्न का सेवन आपको नवरात्र में नहीं करना है। फल फ्रूट इत्यादि का सेवन आप कर सकते हैं, वो भी जब आप प्रातः समय पूजन से निवृत्त होने के बाद ये चीज़ आप सेवन कर सकते हैं। ऐसा ही शाम के समय दुर्गा कवच अथवा कुंज का स्तोत्र, इन दोनों में से एक स्तोत्र को विधिवत तरीके से आपको पारण करना है। ध्यान रहे, प्रातः शाम दोनों समय घी का दीपक अवश्य जलाना चाहिए और जिस समय पूजा करेंगे मन में आस्था और विश्वास होना चाहिए। अगर आपके पास शिखा है तो शिखा में गांठ लगा के आप बैठकर पूजा करें, अगर शिखा नहीं है तो कपड़े सिर पर डालना बिल्कुल ना भूलें। ये चीज़ आपको विशेष करना है। नियम क्या है? ब्रह्मचारी का पालन करना, घर से बाहर जाकर किसी भी चीज़ का सेवन नहीं करना और फल फ्रूट वगैरह दूध इत्यादि लेकर आप दिन में व्रत करें। और अगर आप पूरे दिन व्रत नहीं रख सकते शाम के समय भी, तो शाम को पूजा करने के बाद आप अन्न का सेवन भी कर सकते हैं। तो इस तरह से आपको नौ दिन तक पूजा करना है। और उसके बाद जो पोटली आपने वहाँ रख के सिद्ध किया है, यह पोटली को आप या तो अपने पास रखें, और अगर आप अपने पास रखने में असमर्थ हैं तो आप जो भी डॉक्यूमेंट्स है आपके पास, जो भी आपने इससे पहले अध्ययन करके जो प्राप्त किया है, उस डॉक्यूमेंट के बीच में ले जाकर आप इस पोटली को रखें। इस पोटली को रखने से आपको जो नौकरी व्यवसाय में आई जो बाधा है ये भी दूर होगा। और ध्यान रहे, आप उसके बाद किसी भी दिन कोई भी एग्जाम के लिए आप जाते हैं तो एग्जाम में जा, जाते समय आप उस पोटली को आप अपने मंदिर में रख के दीपक जलाएं। दीपक जलाने पर धूप बत्ती दिखाने के बाद उस पोटली को मस्तक पे लगाकर हो सकता है साथ लेके जाए, और नहीं हो सकता तो प्रार्थना करके उस पोटली को वहीं डॉक्यूमेंट्स के पास रख दे और आप चले जाएं। तो ध्यान रहे, अगर इस विधि से आप करते हैं और ये विधि करते हैं तो आपका सटीक जो फल होगा वो प्राप्त होगा। सुपारी रखने से हमारा जो भी मनोकामना होता है वो पूर्ण होता है। सुपारी से लगाया हुआ अरदास भगवान को प्रत्यक्ष आकर उसको पूर्ण करना ही होता है। और हल्दी में माँ भगवती अथवा विष्णु अथवा गणेश का सानिध्य माना जाता है, इसलिए ये दोनों चीज रखकर अगर पूजन करेंगे तो आपका जो मनोकामना होगा वो शीघ्र पूर्ण होगा। आशा करता हूं वीडियो आपको अच्छा लगा। जो वीडियो मैंने अभी आपको बताया है, ये वीडियो के माध्यम से अन्य मनुष्य को अथवा जो भी हमारे कार्यालय पे विजिट करते हैं उनको अधिक लाभ प्राप्त हुआ है और उन्हें नौकरी भी प्राप्त हुआ। इसलिए इसलिए जो आज विधि होगा सभी चीज़ से कैलकुलेशन करने के बाद अथवा इस विधि को किसी को कराने के बाद जब सफलता प्राप्त हुआ तभी मैंने आज इस प्रकार के वीडियो आपको अपलोड करके दिया है। तो इसलिए इस विधि को मन में आस्था और विश्वास के साथ करेंगे, यही विश्वास आज वीडियो से विराम लेता हूं। हरिओम।